नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। श्रेयस तलपड़े, इरफान खान, ये सब ऐसे एक्टर हैं जो कि नेचुरल एक्टिंग करते हैं। इन्होंने एक्टिंग सीखी भले ही हो, लेकिन ये मान के चलिए कि पैदाइशी एक्टर होते हैं। आप लोगों ने इकबाल फिल्म देखी होगी जो कि क्रिकेट के ऊपर आधारित थी। उस फिल्म के अंदर श्रेयस तलपड़े ने जिस तरीके से अपने रोल को, अपने किरदार को बहुत बेहतरीन ढंग से निभाया था, बहुत से फैन जो है वो इनके हो गए थे। वहीं से इनकी जर्नी जो है वो जबरदस्त शुरू होती है और आज तक ये मान के चलिए कि नेचुरल एक्टर्स में इनका नाम आता है। जैसे हम लोग बॉलीवुड के अंदर बहुत सारे ऐसे एक्टर्स की बात करते हैं जो कि अपने पिता से, अपने दादा से एक्टिंग सीख कर जो है फिर वहां पे आते हैं और फिर पूरा बेड़ा गर्क कर देते हैं। इन्होंने खुद से एक्टिंग सीखी है और जन्म से ये लोग जो है एक्टर रहते हैं। श्रेयस तलपड़े वाकई में एक बहुत अच्छे एक्टर हैं और हाल ही में इनको एक कार्डियक अरेस्ट आया है। कार्डियक अरेस्ट इंडिया के अंदर बहुत नॉर्मल हो चुका है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको 35 साल से कम उम्र के अंदर हार्ट अटैक अब आने लग गया है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है आपकी लाइफस्टाइल। आप जिस लाइफस्टाइल के अंदर जीते हैं उस लाइफस्टाइल से ये डिमांड करते हैं कि मैं जो है वो एक तरीके से बहुत बड़ा रेसर बन जाऊं, रनर बन जाऊं, बहुत तेज दौड़ लगाऊं, इतनी एक्सरसाइज कर लूं, ये बॉडी मैं बना लूं। तो आपकी डेली रूटीन लाइफ ऐसी नहीं है, लेकिन फिर भी आप उसे डिमांड करते हैं कि मैं ये बन जाऊं, उस तरीके से जो है मेरी बॉडी जो है वो आउटकम देना शुरू करे, आप उसे डिमांड करते हैं। तो श्रेयस तलपड़े के साथ में क्या वाकई में ऐसा हुआ है? क्या वाकई में उन्होंने अपनी बॉडी को तैयार नहीं किया था इन तमाम चीजों के लिए? हाल ही में वो एक मूवी की शूटिंग कर रहे थे, वेलकम टू द जंगल। इसके अंदर बहुत बड़े-बड़े कलाकार हैं, किरदार हैं, अक्षय कुमार हैं इसके अंदर, संजय दत्त हैं, ठीक है, और इसके साथ में श्रेयस तलपड़े भी वर्क कर रहे हैं, बहुत सारे एक्टर हैं। श्रेयस तलपड़े ने इस फिल्म के अंदर अटल बिहारी वाजपेयी जी का रोल अदा किया है और 14 अक्टूबर के दिन इस फिल्म की शूटिंग वो कर रहे थे। पूरी शूटिंग को खत्म करके वो अपने घर पर आते हैं और घर पर आने के बाद शिकायत करते हैं कि मुझे थोड़ी सी एंजाइटी हो रही है। अपनी जो वाइफ है दीप्ति, उनके साथ में सारी बातें शेयर करते हैं। दीप्ति, दीप्ति जो है, दीप्ति वो कहती है कि ठीक है अपन जो है हॉस्पिटल चलते हैं दिखाने के लिए, लेकिन जैसे ही जाते हैं तो बीच रास्ते में इनको बेहोशी आ जाती है। बेहोशी आने के बाद फिर ये थोड़ा सा जल्दी हॉस्पिटल पहुंचते हैं और वहां पे जाने के बाद पता लगता है कि इनको कार्डियक अरेस्ट आया है। तो ये कार्डियक अरेस्ट आने की वजह क्या है? और बहुत सारे जो यूथ है इंडिया के अंदर, उनकी 35 एज से कम है और फिर भी उनको क्या आ रहे हैं, कार्डियक अरेस्ट आ रहे हैं। रीजंस हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। इकबाल फिल्म की बात करें जो कि जबरदस्त थी, ओम शांति ओम, ऐसे बहुत सारे फिल्म थी जिनके अंदर इन्होंने बेहतरीन रोल अदा किया। लेकिन ये पहले व्यक्ति नहीं है। वैसे तो अभी इनकी उम्र जो है वो सैंतालीस साल हो चुकी है और अब पहले से काफी अच्छा जो है बताया जा रहा है। जैसे संजय गांधी की बात करें, ठीक है, जिन्होंने धूम फिल्म दी थी, धूम टू जो है वो उन्होंने दी थी, वो भी एक हार्ट अटैक जो है इससे सफर हुए थे। अमरीश जो थे वो अब डाइड हो चुके हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि कम उम्र के अंदर कार्डियक अरेस्ट का शिकार होते हैं और फिर अपना जीवन खो देते हैं। चलिए बात करते हैं why young people dying of cardiac arrest. खास तौर पर जो जवान लोग हैं इनके अंदर ये देखने क्यों मिलता है। आप लोग देखते होंगे कि आजकल यूट्यूब पर, इंस्टा पर, फेसबुक पर ऐसे बहुत सारे वीडियोस अपलोड होते हैं जिसके अंदर वो जिम के अंदर बॉडी बॉडी बनाते हुए दिखते हैं। उनसे इन्फ्लुएंस है कि हम भी जो है वो अगले दिन जिम को ज्वाइन कर लेते हैं। वहां पर जाने के बाद हम लोग हैवी मशीन लगाना शुरू कर देते हैं, हैवी वेट उठाना शुरू कर देते हैं। जबकि हम ये सोचते हैं कि उस बॉडी को बनाना आसान है, हम ये सोचते हैं कि उस काम को करना बहुत आसान है, इसलिए हम लोग ये बॉडी से डिमांड करते हैं, हमारे खुद के जो फिजिक है उसे डिमांड करते हैं कि वो जल्द से जल्द जो है वैसा कन्वर्ट हो जाए। और उसके मुताबिक हम लोग को ना तो इंतजार होता है, क्योंकि समय लगता है ना किसी भी बॉडी को कन्वर्ट होने के अंदर, इसीलिए हम लोग बाहर से जो स्टेरॉइड्स हैं उनका भी इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। तो हमारी बॉडी जो है उस चीज के लिए तैयार नहीं होती, लेकिन फिर भी हम लोग उससे डिमांड करते हैं कि वो उस चीज के लिए आउटकम देना शुरू कर दे और फिर कार्डियक अरेस्ट जैसी चीजें जो है वो सामने निकल कर आती हैं। बेसिकली होता क्या है कि एक हम लोग डिजीज की बात कर रहे हैं, इसको हम लोग कह रहे हैं कार्डियोमायोपैथी। कार्डियोमायोपैथी बेसिकली एक डिजीज है जिसके अंदर हार्ट की जो मसल्स हैं वो इतना ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, सिकुड़ जाती हैं, जिससे हार्ट बीट जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। आपका ब्लड सर्कुलेशन डिस्टर्ब हो जाता है, पूरा बैलेंस खराब हो जाता है, आपकी आर्टरीज वगैरह के अंदर जो भी ब्लड फ्लो हो रहा है वो ब्लड फ्लो होना पूरी तरीके से इंबैलेंस की कंडीशन में आ जाता है। आप लोग को पता है कि आपका हार्ट जो है वो एक बार के अंदर 70 एमएल ब्लड को पंप करता है, एक बार के अंदर, इन अ सिंगल टाइम। तो 70 एमएल ब्लड पंप करता है क्योंकि जरूरत इतनी ही है, और वो जब ब्लड पंप करता है तो उसके अंदर ऑक्सीजन के पार्टिकल्स होते हैं। वही ऑक्सीजन के पार्टिकल्स जो हैं वो बेसिकली क्या करते हैं, आपके दिमाग के लिए, आपकी कोशिकाएं जो हैं, सेल्स हैं, उनके लिए भोजन का काम करती है, खाने का काम करती है, फूड का काम करती है। तो जब ये मान के चलिए कि हार्ट पर ज्यादा लोड आएगा, उसको बार बार 70 एमएल से ज्यादा पंप करने की जरूरत पड़ रही है, तो वो क्या करेगा, वो हार जाएगा। हारने का मीन्स है कि कार्डियक अरेस्ट उसको हो जाएगा।
तो ये सारा जो खेल है वो इस डिजीज का है, कार्डियोमायोपैथी। और इसके अंदर क्या होता है कि आपकी जो आर्टरीज हैं, आपकी जो मसल्स हैं, उनके ऊपर एक्स्ट्रा वर्कलोड रहता है। हम लोग ये कहते हैं कि हार्ट का जो रिदम है वो डिस्टर्ब हो जाता है। और डिस्टर्ब होने की वजह है क्या? डिस्टर्ब होने की वजह है कि आपने उससे एक्स्ट्रा डिमांड कर लिया है, एक्स्ट्रा वर्क करवाना शुरू कर दिया है, जिससे आपका पूरा का पूरा रिदम है वो बिगड़ गया है। जैसे हार्ट बीट है, अब हार्ट बीट जो है वो 72 होनी चाहिए, लेकिन आपने क्या किया, जिस समय एक्सरसाइज किया, अब एक्सरसाइज सडन आपने करना शुरू कर दिया, और जैसे सडन आपने एक्सरसाइज करना शुरू किया और आपका हार्ट पहले से उसका हैबिचुअल नहीं था, अब आपको तो चाहिए बढ़िया मसल्स, तो फिर वो क्या करेगा, वो बेचारा हार जाएगा। तो फिर कार्डियक अरेस्ट जो है वो होना शुरू हो जाता है, ब्लॉकेज। अब जैसे मान लीजिए कि कोई भी इंसान ये स्वीकार नहीं करता है कि मैं कमजोर हूं। मैं अगर आपको कहूं कि आपके हार्ट के अंदर ब्लॉकेज है तो आप स्वीकार नहीं करेंगे, बोला अपन को क्या होगा, अपन मस्त है। कौन स्वीकार करता है कि आपके हार्ट के अंदर ब्लॉकेज है? और आप जो है मैदान में उतर जाते हैं पुशअप्स लगाने के। दोस्त जो है वो कह रहा है कि यार आज तो जो है सौ पुशअप पुशअप मैं लगा दूंगा, क्या सपाटे मारे हरियाणा लैंग्वेज में, हरियाणा लैंग्वेज में है ना, क्या कहते हैं उसको, राम राम सारा भैया ने, तो वो सपाटे लगाते हैं। तो सपाटे जो है, मान लीजिए कि किसी दोस्त ने कहा कि यार आज तो जो है वो 200 सपाटे लगा के दिखा, लेकिन वो बेचारा कभी लगाया ही नहीं है, वो भी आ जाता है कि ठीक है आज मैं लगा के दिखाता हूं। तो बेसिकली आपने क्या किया कि उस बॉडी को जो है वो काम करने पर लगा दिया जो कि पहले काम आपने नहीं किया था। इससे वर्कलोड बढ़ता है और एक अरेस्ट की कंडीशन में आता है, ब्लॉकेज आपके हार्ट के अंदर था और आपने उसको काम पे लगा दिया, इसीलिए 35 से कम की एज के अंदर जो है वो आपको हार्ट अटैक आना शुरू हो जाता है। यहां पर देखिए क्वेश्चन ये है कि why are long distance runner those who exercise suffering from heart issues. देखिए जो लॉन्ग रनर्स होते हैं, जैसे मैराथन्स की हम लोग बात करें, मैराथन के अंदर जो रेस दौड़ते हैं उसको दौड़ने का एक नियम है। जब भी मैराथन के अंदर रेस को जो है उसको दौड़ते हैं, ठीक है, उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो उसमें एक रूल होता है कि आप पहले छह महीने जो है वो रोजाना दो से तीन घंटे प्रैक्टिस करें। छह महीने पहले से अगर आपको पांच किलोमीटर की दौड़ अगर दौड़नी है तो आप लोग पांच से छह महीने पहले से उसकी तैयारी करना शुरू कर दें, तब जाकर आप पांच किलोमीटर की दौड़ जो है वो दौड़ पाएंगे। अगर आपको 25 किलोमीटर की दौड़ दौड़नी है तो आपको लगभग एक साल का समय लगेगा, उसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब जाकर आपकी बॉडी ये कहेगी कि ठीक है अब तू 25 साल दौड़ सकता है। लेकिन हमने उसको वर्क पे लगा दिया तो बड़ी प्रॉब्लमेटिक चीजें जो है वो हो सकती हैं, ठीक है। तो ये सारा जो है वो बेसिकली कार्डियक अरेस्ट के बारे में है। यहां पर एक चीज लिखी हुई है, थिंक इट लाइक वॉल्केनो. ज्वालामुखी जो होता है, ज्वालामुखी में आप लोगों ने देखा है कि ज्वालामुखी के ऊपर से जो है वो वहां से लावा वगैरह निकलना शुरू हो जाता है। लेकिन बीच में अगर मान लीजिए कोई भी ब्लॉकेज है ब्लॉकेज है, अब यहाँ से प्रेशर लग रहा है और प्रेशर लग रहा है तो यहाँ पर जो है वो बेसिकली क्या होगा, ये सडन यहाँ से जो है वो बाहर निकलेगा। जो भी यहाँ पे पार्टिकल्स थे वो बाहर निकलेंगे और बाहर निकलने के बाद फिर क्या होगा, वो फट जाता है। तो ठीक वॉल्केनो के बीच में कोई ब्लॉकेज है और नीचे से प्रेशर आ रहा है तो प्रेशर आने के कारण ऊपर का जो है वो जो है उसमें फट जाता है, ठीक है? ओके तो यही कंडीशन जो है वो हमारे हार्ट के साथ में होती है। इसलिए जब भी कोई रेस मैराथन वगैरह दौड़ते हैं तो उसके लिए आपको ध्यान रखना पड़ता है कि पाँच किलोमीटर की रेस अगर कर रहे हैं तो छह महीने पहले से तैयारी करनी चाहिए। यहाँ पर अगर आप लोग चेक करना चाहें कि हमारा हार्ट जो है वो हेल्दी है कि नहीं है तो हार्ट रेट क्या होनी चाहिए। देखिए, हार्ट रेट वैसे तो 72 होती है पर मिनट, लेकिन अगर मान लीजिए कि आप जिस समय एक्सरसाइज वगैरह कर रहे हैं तो उसको मेजर कीजिए, उस समय बीपी जो है ब्लड प्रेशर उसको मेजर कीजिए। अगर वो मान लीजिए कि 120, 130, 140 के आसपास पहुँच रहा है बीपी आपका, तो उस समय मान के चलिए कि वो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लमेटिक कर सकता है। आपकी हार्ट बीट जो है वो 140 के आसपास पहुँच रही है पर मिनट, तो it might be कि आपका हार्ट जो है उस समय वो बहुत ज्यादा वर्कलोड को फील कर रहा है, क्योंकि ये हार्ट बीट तब पहुंचेगी इतनी जब आपके हार्ट को इतना काम करने की आदत नहीं होगी, ठीक है। और अगर आपने प्रैक्टिस कर रखी है तो हार्ट बीट इतनी नहीं पहुंचेगी, बीपी जो है इतना नहीं पहुंचेगा, क्योंकि हार्ट को पता है कि मैंने ऑलरेडी इसकी प्रैक्टिस कर रखी है। तो ये सारे रीजंस हैं जिसके अंदर ठीक ढंग से आपके ब्रेन के अंदर, आपके हार्ट के अंदर प्रॉपर फंक्शंस नहीं हो पाते और आपको कार्डियक अरेस्ट हो जाता है। जैसे हाल ही के अंदर श्रेयस तलपड़े जो है उनके साथ में हुआ है। इसीलिए आप लोगों के लिए एक एडवाइस भी ये है जाते जाते, खैर वैसे मैं एडवाइस देता नहीं हूं क्योंकि पहले मैं खुद फॉलो करता हूं, उसके बाद में मैं किसी एडवाइस को देना पसंद करता हूं, लेकिन फिर भी ये है कि एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए आप जैसे इवनिंग का समय है तो पांच छह बजे बाद जो है वो बहुत हल्का खाना शुरू कर दीजिए। ये एडवाइस मैं दे सकता हूं क्योंकि मैं खुद उसको फॉलो करता हूं, इसलिए मैं दे सकता हूं, ठीक है। चलिए, तो लिमिटलेस लीडरशिप कोर्स के साथ में आप लोग जुड़ सकते हैं। आप लोगों को कूपन कोड यूज करना है लीडर, जिससे आप लोगों को डिस्काउंट प्राइस में ये मिल जाएगा। एक दिसंबर से हमारा ये कोर्स शुरू हो चुका है। Deepak Indora official Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, लेक्चर की pdf आप लोग को यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।